जो पति कभी आपके साथ मारपीट किया करता था वो पति आज खुद कहेगा, मेरी मोहब्बत हो तो सिर्फ तुम हो। आखिरकार ऐसा कैसे हो सकता है? दोस्तों, आज इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आपके पति अगर किसी और की तरफ ज़्यादा अट्रैक्ट होने लगे तो क्या करना चाहिए आपकी ज़िंदगी में, pati ko vash me karne ke totke तरीके। तो सबका इस यूट्यूब चैनल में पहले तो हम स्वागत करते हैं दोस्तों, Vishal Sharma यूट्यूब चैनल आप सबका स्वागत करता है। और आज इस वीडियो में हम आपको बता रहे हैं pati ko vash me karne का उपाय 100% कारगर और सफल। दोस्तों, आपने अक्सर हर रिश्ते में रूठना मनाना जरूर देखा होगा। रूठने मनाने से रिश्ते में जहां एक नयापन बन रहता है, वहीं एक दूसरे से रूठने मनाने में पार्टनर्स का केयरिंग और परवाह करने वाले बिहेवियर्स के बारे में भी जाना जा सकता है। अगर ये रूठना मनाना कुछ देर का हो तो रिश्ते को मजबूत बनाने का काम करता है, लेकिन जब ये रूठना मनाना लंबे समय तक चलता है और पति पत्नी एक दूसरे से बातचीत तक बंद कर देते हैं तो ऐसे में पति पत्नी ही नहीं, घर के सभी रिश्तों पर इसका बुरा असर पड़ता है। अगर आपके पति भी बेवजह है, आपसे नाराज हैं, तो आज हम आपको पति को मनाने का तरीका, पति को खुश रखने के तरीके और उन्हें पराई औरत के चंगुल से छुड़ाने के तरीके टोटकों के बारे में बताएंगे। दोस्तों, जब एक लड़की अपनी शादी करवाने के पश्चात एक नए घर में आती है तो वो अपने साथ वो सपने भी लेकर आती है जो सोचती है कि उसका पति उसकी हर बातें मानेगा। जो उन्होंने अपने मायके में नहीं किया वो आज आप अपने ससुराल में करेंगे, लेकिन होता उसके डिफरेंट ही है, होता उसके साथ डिफरेंट ही है। और ऐसे में एक लड़की एक शादीशुदा ज़िंदगी के साथ उन पलों को नहीं जी पाती जिसे वो जीना चाहती है। तो ऐसी लड़की को क्या करना चाहिए? ऐसी लड़की सोचती है कि उसका पति आखिरकार समय के साथ साथ शायद सीख जाएगा, उन्हें समझ में आएगा कि उनका भी कोई करियर है, उनकी बीवी भी कुछ चाहती है, लेकिन ऐसा नहीं होता है। आप समय के साथ देख पाते हैं कि दोस्तों आपका पति में थोड़ी सी भी चेंजेस नहीं आती है और उसके ऊपर वो किसी और पराई औरतों की तरफ ज़्यादा अट्रैक्ट होने लग जाते हैं। तो ऐसे में अगर आपके साथ भी कुछ ऐसा बीता है, आपके साथ भी कुछ ऐसा हुआ है, तो परेशान ना हो बिल्कुल भी, क्योंकि आज ही आप अपने आंसू पोंछ लीजिए, क्योंकि आज के बाद आपको रोना बिल्कुल नहीं आएगा अगर ये वीडियो अंत तक देखेंगे। हम आपको आज विश्वास दिलाते हैं, अगर आप हमारी इस वीडियो में दिए उपायों को करते हैं तो यकीन मानिए आपका पति वही पति जो कभी आपकी तरफ देखता तक भी नहीं था, आपको प्यार तो करता था लेकिन उसका ध्यान आपकी सौतन की तरफ रहता था, वो पति जो कभी आपकी बात भी नहीं सुनता था आज आपके लिए जान निछावर कर देगा, और वो भी सिर्फ एकमात्र उपाय के साथ, वो है नींबू का उपाय। ये उपाय आपको घर बैठे ही करना है, कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है। हम इस वीडियो में आपको बताएंगे, बस ध्यानपूर्वक सुन लीजिएगा एक बार, उसका काम बन गया। तो एक नींबू लीजिए, उसे बीचों बीच काट दीजिए। ये कार्य करना है शनिवार के दिन, और उसमें अपने सिंदूर डालना है। सिंदूर डालने के पश्चात दोस्तों उससे आप क्या करेंगे, अपने पति के सर के ऊपर से सात बार वारिएगा। वारने के पश्चात जहाँ पर पसीना आता है आपको, वहाँ पर आपने इस नींबू को रखना है। रखने के पश्चात दोस्तों अपने एक मंत्र बोलेंगे, इसमें प्रभावी पावरफुल मंत्र है, ये बोलेंगे आप ओम नमो कामोदेवाय वशीकरणाय वशीभूताय नमो नमः स्वाहा। इस मंत्र का जाप करेंगे। और अब ये नींबू निचोड़ कर, जैसे कि गर्मी का समय चल रहा है दोस्तों, निचोड़ कर अपने पति को पिला दीजिए। ऐसा लगातार सात दिन तक कर दीजिए, उसका रिजल्ट जो होगा खुद देखेंगे आप, हमें खुद फ़ोन करके या कमेंट बॉक्स में कमेंट कर बताएंगे कि मेरा काम बन चुका है। तो इस प्रकार से vashikaran किया जा सकता है, अपने पति को काबू किया जा सकता है, पराई औरत से चंगुल छुड़ाया जा सकता है। तो उम्मीद करते हैं वीडियो पसंद जरूर आई होगी। तो अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करना, शेयर करना, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिएगा। दोस्तों कोई मन में सवाल चल रहा हो आपके तो देर न लगाएं, हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करते समय। तो धन्यवाद दोस्तों आप सबका इस यूट्यूब चैनल में।